जरूरी सूचना है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, study for civil services का Android app Google Play Store में आ चुका है, उसको प्लीज तुरंत इंस्टॉल कर लीजिए। और अगर आप study for civil services के सिर्फ ऐप से कोई भी कोर्स, कोई भी पीडीएफ परचेस करते हैं तो उसमें अप्लाई कूपन अगर आप gyan sir जो है आप उसमें अप्लाई करते हैं, ये कूपन कोड है, तो उसमें 20% फीस तुरंत माफ हो जाएगी, मतलब 20% डिस्काउंट तुरंत उसमें लग जाएगा। Gyan sir लिखना है, normally gyan sir, small letter में है सब कुछ, कोई स्पेस नहीं, कोई कॉलम नहीं, सिर्फ gyan sir, G Y A N S I R. इस तरह से अगर कूपन कोड लगाते हैं आप ऐप में बाई करने से पहले जो अप्लाई कूपन वाले में आता है, तो 20% का डिस्काउंट तुरंत मिलेगा। वीडियो देखिए।
नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है UPPSC best online coaching के इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग मध्यकालीन भारत के इतिहास के एक महत्वपूर्ण बिंदु अरबों का सिंध विजय इसकी चर्चा करेंगे। यह क्लास सभी प्रकार के स्टेट पीसीएस एग्जाम और वनडे एग्जाम के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, यहाँ से क्वेश्चन देखने के लिए 100% मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन को। इससे पहले कुछ ज़रूरी सूचना है दोस्तों, अगर आप टीम के पेड कोर्सेज से जुड़ना चाहते हैं पीसीएस के कंप्लीट प्रिपरेशन के लिए, तो इन दिए गए नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप करके आप पेड कोर्स से जुड़ने की प्रक्रिया समझ सकते हैं। इसके अतिरिक्त gyan sir का व्हाट्सएप नंबर है, आप यहाँ से व्हाट्सएप के माध्यम से भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने प्ले स्टोर से study for civil services का एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं किया तो आप ज़रूर इंस्टॉल कीजिएगा। एप्लीकेशन के माध्यम से किसी भी कोर्स को परचेस करते समय अगर आप कोड अप्लाई करेंगे gyan sir तो आपको एक उचित डिस्काउंट देखने के लिए मिलेगा। चलिए बढ़ते हैं अब आगे अपने क्लास की ओर। यहाँ पर दिया मोहम्मद बिन कासिम। मोहम्मद बिन कासिम पहला अरबी होता है, पहला मुस्लिम होता है जो भारत पर सफल आक्रमण करता है। तो यहाँ पर दिया हिंद, हिंद का मतलब है भारत की जनता के संदर्भ में हिंदू शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम अरबों द्वारा किया गया था। तो ये भी बिंदु याद रखिएगा कि हिंदू शब्द सबसे पहले किसने दिया था, अरबियों के द्वारा दिया गया था। भारत पर पहला मुस्लिम आक्रमण 711 ईस्वी में अरब आक्रमणकारी मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में हुआ था। मोहम्मद बिन कासिम ने से पूर्व 711 ईस्वी में उबैदुल्लाह है ना के नेतृत्व में एक अभियान भेजा गया था, परंतु वो परास्त हुआ और मारा गया। तो देखिए उबैदुल्लाह ये मोहम्मद बिन कासिम से पहले भारत पर हमला करता है, लेकिन ये पराजित हो जाता है, इसकी मृत्यु हो जाती है। इसके बाद दूसरा अभियान समुद्री मार्ग से बुदैल के नेतृत्व में भेजा गया। देखिए उबैदुल्लाह के बाद बुदैल भी नेतृत्व में आता है, वो भी भारत पर आक्रमण करता है। इसके साथ ओमन की नौसेना भेजी गई, परंतु बुदैल भी पराजित हुआ और मारा गया। तो देखिए सबसे पहले उबैदुल्लाह आक्रमण करता है, असफल रहता है, फिर बुदैल करता है, ये भी असफल हो जाते हैं। इराक के हाकिम अल हज्जाज ने मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में अरबों को सिंध पर आक्रमण करने के लिए भेजा था। देखिए ये नाम याद रखिएगा, इराक कौन है, हाकिम अल हज्जाज है ना, ये खलीफा होता है। इसने क्या किया, मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में अरबों को सिंध पर आक्रमण करने के लिए भेजा।
भारी संघर्ष के बाद अरबों ने 712 ईस्वी में सिंध पर विजय प्राप्त कर ली। देखिए, बहुत ज़्यादा संघर्ष होता है, इसके बाद क्या होता है कि 712 ईस्वी में सिंध जीत लेते हैं अरबी। यहाँ पे अरबों का आक्रमण सफल हो जाता है। सिंध में इस समय चच के पुत्र दाहिर का शासन था। देखिए, चच ये ब्राह्मण वंश का राजा था और इसका बेटा है दाहिर, इसका शासन होता है। अरबों द्वारा सिंध विजय का विस्तृत वृत्तांत चचनामा नामक ग्रंथ में देखने के लिए मिलता है। देखिए, चचनामा है ना, इसकी रचना क्या है अली अहमद ने, याद रखिएगा, फारसी भाषा में लिखा गया है ना। यहाँ पे अरबी का जिक्र किया गया, अरबी भाषा में लिखा गया। तो चचनामा लिखा किसने, ये नाम जरूर याद रखिएगा, अली अहमद। कई बार ये भी प्रश्न देखने के लिए मिला है कि चचनामा किसने लिखा है, अली अहमद ने लिखा है। इसमें अरबों के सिंध विजय का वर्णन किया गया। यह अरबी भाषा में लिखित ग्रंथ है। बाद में अबूबकर कुफी ने नासिरुद्दीन कुबाचा के समय में इसका फारसी अनुवाद किया था। लिखा अरबी में गया था और फारसी अनुवाद किसने किया, फारसी अनुवाद किया गया है कि नासिरुद्दीन कुबाचा के समय में किया गया, किसने किया है, कुफी ने किया। ये जरूर याद रखिएगा। अब यहाँ पर दिया कासिम के प्रमुख अभियान। कासिम कहाँ कहाँ आक्रमण करता है, कौन कौन सा अभियान इसका चलता है। तो पहला है देवल या फिर इसे दाभोल भी नाम दिया जाता है। यहीं पर सर्वप्रथम कासिम ने जजिया लगाया था। तो कासिम ने सबसे पहले जजिया लगाया था। पूरे भारत की बात करेंगे, भारत में जजिया लगाने वाला सर्वप्रथम शासक कौन है, कासिम है, मोहम्मद बिन कासिम। अच्छा, जजिया होता क्या है? जजिया एक प्रकार का टैक्स है जो कि नॉन मुस्लिम्स के द्वारा दिया जाता था। तो सबसे पहले देवल में लगाया गया था। देवल के बाद कासिम ने नेरून, सेहवान और सीसम पर सफल आक्रमण किया। सेहवान का शासक दाहिर का चचेरा भाई वजहरा था। देखिए, सेहवान यहाँ पर किसका शासक था, वजहरा का था। और ये कौन था, ये देव जो दाहिर है, दाहिर का कजिन था। राबर, सीसम जीतने के बाद कासिम ने राबर जीता। राबर में दाहिर लड़ता हुआ मारा गया था। तो दाहिर की मृत्यु कहाँ पर होती है, राबर, है ना, यहाँ पर दाहिर की मृत्यु हो जाती है। उसकी मृत्यु के बाद उसकी पत्नी रानीबाई ने अरबों के खिलाफ मोर्चा संभाला। जब दाहिर की मृत्यु होती फिर रानीबाई मोर्चा संभालती, लेकिन जब खुद को हारता हुआ देखती तो उसने जौहर कर लिया। जौहर करने का मतलब है कि खुद को आग के हवाले कर दिया, जल करके मृत हो गई, लेकिन अरबों के हाथ नहीं आती। अब यहाँ पर दिया ब्राह्मणवाद। यहाँ अरबों का दाहिर का पुत्र जयसिंह लड़ा था और युद्ध के पश्चात उसने इस्लाम ग्रहण कर लिया। देखिए, दाहिर का पुत्र होता है जयसिंह, ये ब्राह्मणवाद में युद्ध लड़ता है और अंत में जब वो परास्त होने लगता है तो इस्लाम ग्रहण कर लेता है। अलोर या फिर अरोर, ब्राह्मणवाद के बाद दाहिर की राजधानी अलोर को जीता गया। अरोर विजय ही सिंध विजय को पूर्णता प्रदान करता है। देखिए, अरोर विजय या फिर इसे अलोर भी कहते हैं। अलोर विजय जो है यहीं से मतलब जब ये जीत लेता है तो स्पष्ट हो जाता है कि सिंध पूरी तरीके से परास्त हो चुका है। मुल्तान, अब इसके बाद नंबर आता है मुल्तान का। अलोर विजय के बाद कासिम ने आ, सिक्का एवं मुल्तान जीता। सिक्का स्थान के व्यापारियों ने स्वयं ही सामूहिक रूप से मोहम्मद बिन कासिम को अपना स्वामी मान लिया था। देखिए, सिक्का में क्या हुआ था कि जितने भी व्यापारी थे इन्होंने क्या किया कि इसे अपना सुल्तान मान लिया। मुल्तान कासिम की अंतिम विजय थी। यहाँ से उसे इतना सारा सोना मिला कि मुल्तान का नाम सोने का नगर मतलब स्वर्ण नगर रख दिया गया। मतलब मुल्तान पे इसे इतना ज़्यादा सोना मिलता है कि इसका नाम क्या रख दिया था, स्वर्ण नगर रखा गया। अब कुछ और महत्वपूर्ण तथ्य दिए गए, इस इन तथ्यों को समझते हैं क्या क्या दिया। देखिए, सिंध विजय के बाद 713 ईस्वी में मीर कासिम ने मुल्तान पर आक्रमण किया था।
दो माह के घेरा के बाद वो मुल्तान पर विजय प्राप्त करने में सफल रहा। कन्नौज विजय के लिए उसने अबू हकीम के अधीन दस हज़ार अश्वारोही सेना भेजी, किंतु इस योजना के कार्यान्वयन से पूर्व ही मीर कासिम का अंत यहाँ पर दिया है, हो गया। देखिए यहाँ पे बताया जा रहा है कि अबू हकीम ने दस हज़ार की सेना भेजी थी, लेकिन इससे पहले मीर कासिम का अंत हो जाता है। सात सौ चौदह ईस्वी में खलीफा कौन होता है? वलीद, है ना, कि मृत्यु के बाद नया खलीफा सुलेमान बनता है। देखिए सात सौ चौदह में क्या होता है, ये जो खलीफा है वलीद, है ना, इसकी मृत्यु हो जाती है और सुलेमान खलीफा बनता है। यह हजाज का शत्रु था। देखिए हजाज जो था ये इसने भेजा था किसको, मोहम्मद बिन कासिम को, और इसका शत्रु है सुलेमान, है ना। मीर कासिम हजाज का भतीजा और दामाद था। सुलेमान के पश्चात उमर द्वितीय खलीफा बनता है 717 से 720 तक, है ना। उस समय में जय सिंह ने मुस्लिम धर्म स्वीकार कर लिया था। अगला खलीफा हिसाम 724 से 743 तक रहता है। इस समय में जय सिंह ने इस्लाम धर्म त्याग दिया था। तो ये भी याद रखना है, जब हिसाम का खलीफा चल रहा होता है तो इस समय क्या होता है कि जय सिंह ने इस्लाम त्याग दिया था। हिसाम के समय जुनैद सिंध का सिंध का गवर्नर नियुक्त किया गया था। आगे यहाँ पर कुछ और बिंदु दिए गए हैं दोस्तों। महमूद गजनवी के आक्रमण के समय हिंदू शाही राज्य की राजधानी उद्भांड थी। देखिए हिंदू शाही राज्य, इसकी राजधानी क्या है? उद्भांड। कब? जब महमूद गजनवी ने आक्रमण किया है। हिंदू शाही राज्य मुस्लिम आक्रमण का प्रथम शिकार हुआ था। अलबरूनी के अनुसार हिंदू शाही वंश के शासक कुषाण नरेश कनिष्क के वंशज थे। देखिए कनिष्क, आपने प्राचीन भारत के इतिहास में कनिष्क के बारे में पढ़ा है ना, उन्हीं के वंशज कौन थे जो हिंदू शाही वंश के शासक हुआ करते थे। नाप्ता और मैंगोलेंस नेल्स का प्रयोग भारत में सर्वप्रथम सिंध 712 ईस्वी में किया गया था। तो नाप्ता और मैंगोलेंस इसका प्रयोग सबसे पहले कहाँ किया गया था? सिंध में किया गया था। पैगंबर मोहम्मद साहब की जीवनी नाद ए मोहम्मदी को जियाउद्दीन बर्नी ने संकलित किया। देखिए नाद ए मोहम्मदी इसको किसने लिखा है? ये लिखा है जियाउद्दीन बर्नी ने। तो पुस्तक है, इंपॉर्टेंट हो जाता है, मोहम्मद साहब की जीवनी है इसमें। अरबों के भारत आक्रमण के विषय में पर्याप्त सूचना नवीं शताब्दी में बिलायरी कृत खिताब कुतुल अल बलदान से मिलती है। देखिए बिलायरी, बिलायरी ने एक रचना की है खिताब कुतुल अल बलदान। इससे क्या पता चलता है कि अरबों ने भारत पर किस प्रकार से आक्रमण किया हुआ है। 1216 ईस्वी में फारसी फारसी भाषा में लिखी गई तो पुस्तक चचनामा में भी भारत पर अरबों के आक्रमण के विषय में जानकारी मिलती है। देखिए चचनामा पीछे हम लोगों ने इसके बारे में समझ रखा है, अली अहमद ने इसे लिखा है, इसे जरूर याद रखिएगा। नेक्स्ट यहाँ पर दिया मिनहाज उज मिनहाज मिनाजुद्दीन सिराज की पुस्तक तबाकात नासिरी, है ना, नासिरुद्दीन महमूद को समर्पित है। देखिए तबाकात नासिरी, इसे हम लोग और आगे पढ़ेंगे, दिल्ली सल्तनत जब समझेंगे तो यहाँ पे विस्तार से इसको समझेंगे। यही तबाकात नासिरी में एक बिंदु का जिक्र किया गया कि रजिया सुल्तान का महिला होना ही उसके पराजय का सबसे बड़ा कारण होता है, जो रजिया सुल्तान मारी जाती है। मुल्तान को अरब यात्रियों का स्वर्ण गृह कहा जाता है। आपने देखा पीछे कि काफ़ी ज़्यादा सोना मिलता है, इसी वजह से इसे स्वर्ण गृह या स्वर्ण नगर नाम दिया गया। महमूद गजनी को परास्त करने हेतु राजपूत शासकों के संघ का नेतृत्व जयपाल ने किया था। जयपाल ने स्वयं द्वारा प्रज्वलित चिता में कूदकर आत्मदाह कर लिया था। सिंध नदी के तट पर महमूद गजनवी से पराजित होने वाली भारतीय राजा आनंदपाल था। तो सिंधु के तट पर आनंदपाल ये भी जयपाल से पराजित हो जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर कुछ और बिंदु दिया गया। चौहान वंशी राजा पृथ्वीराज चौहान ने राय पिथौरा दिल्ली में अपना सिंहासन रोहण करवाया था। मोहम्मद गोरी के आक्रमण के समय चालुक्यों को सहायता देने के विरुद्ध पृथ्वीराज तृतीय को परामर्श देने वाला मंत्री कदम्बवास था। तो देखिए, ये सब चीज़ें हम लोग विस्तार से अभी पढ़ेंगे। मोहम्मद गोरी जब आक्रमण करेगा, तराइन का युद्ध होगा, तराइन का पहला युद्ध, तराइन का दूसरा युद्ध, है ना, तो इन सब के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे, चीज़ों को एक एक करके समझेंगे। काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है दोस्तों। अगर इतिहास से आप डरते हैं, इतिहास को लेकर परेशान हैं कि इतिहास में चीज़ें याद नहीं होती, तो आप क्लास को देखिए, चीज़ें अपने आप आपको याद होने चल लगेंगी। आप जहाँ ज़रूरत पड़ेगी नोट्स बनाइएगा, चीज़ों को बार बार रिवाइज कीजिएगा, है ना। और इतिहास का क्या रोल है आपको अच्छे से पता है, बताने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो दोस्तों ये क्लास रही, क्लास कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आप टीम के पेड कोर्स से जुड़ना चाहते हैं पीसीएस के कंप्लीट प्रिपरेशन के लिए, तो आप इन दिए गए नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप करके टीम के पेड कोर्स से जुड़ने की प्रक्रिया समझ सकते हैं। इसके अतिरिक्त ये gyan sir का व्हाट्सएप नंबर है, आप यहाँ से व्हाट्सएप के माध्यम से भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों अगर अभी तक आपने प्ले स्टोर से study for civil services का एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं किया तो आप ज़रूर इंस्टॉल कीजिएगा। एप्लीकेशन के माध्यम से किसी भी कोर्स को परचेस करते समय अगर आप कोड अप्लाई करते हैं gyan sir, जिसमें कि सभी लेटर्स इस्तेमाल होंगे और कोई भी स्पेस नहीं होगा, तो आपको उचित डिस्काउंट देखने के लिए मिल सकता है। तो ये आज की क्लास रही, क्लास कैसी लगी है ना, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और देखिए आप एक चीज़ और भी समझ के चलिए दोस्तों, जो लोग R O A R O exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर यू पी पी सी एस का प्री देने वाले हैं, उसके लिए ना कोर्सेज चल रहे हैं मात्र आठ सौ रुपये में, सोलह सौ रुपये में। समझिए ना, इतना सस्ता कोर्स आपको कहाँ मिलेगा। आठ सौ रुपये में पूरा स्टडी मटेरियल, पूरा वीडियो कोर्स होगा, इसमें आपको कोई टेस्ट, कोई पीडीएफ कुछ नहीं मिलेगा। आप वीडियो देखिए, वीडियो से समझिए चीज़ों को। कुछ लोगों को वीडियो से काफ़ी बेहतर समझ में आता है। और इसी प्रकार सोलह सौ रुपये में भी आपको पूरा वीडियो मिलेगा, इसकी वैलिडिटी भी अच्छी खासी रहेगी, आपके एग्जाम से आगे तक की रहेगी, है ना। आप वीडियो को मल्टीपल टाइम्स देख सकते हैं, चीज़ों का नोट्स बना सकते हैं, काफ़ी बेहतर चीज़ें होने वाली है। अब ऐसे समझिए ना, इतना सस्ता कोर्स आपको कहाँ मिलेगा, कहीं नहीं मिलेगा, है ना। तो आप चीज़ों को अच्छे से पढ़िएगा, जो भी होगा सब आपके लिए बेहतर होगा, है ना। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए इन्फॉर्मेशन के साथ, कुछ नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।